डिजाइन चित्रकला बहुत है आप देखें इस पत्थर को तराशने के बाद यह कितना बेतरीन डिजाइन बनाया हुआ है यह हाथ होगा डिजाइन ना कि कोई मशीन होगा हैलो दोस्तो कैसे आप सब लोग आई होग कि आप अच्छे होंगे बेतर होंगे मैं आपका पैज अलवी एक नियू लॉग के साथ तो दोस्तो आज हम पिर आये हैं बड़े इतिहासिक मगबरे के साथ तो दोस्तो यह मगबरा है सेद सैफाली खान का मगबरा और इसी मगबरे के साथ उनके वालिदा की कबर भी है जो उनके पास है तो दोस्तो मैंने एक विलोग बनाया था जो सेद हुसेन के नाम से बनाया था तो भाई की यह कबर है जो की सेद सैफाली खान है तो दोस्तो यह मगबरा वहला खुस्तूरत बनाया है संगे मरमर के पत vindenally map इस मगबरे केंदर चुका है इस गेट यसा का ठुड़ चुका है अब मैं सके मगबरे केंदर राचुका सिसमग बहुत सूरत यह मगबर है इसके का रहए ठाल है अब बोस्तों डिख़ाइम सब्स तो चलो अब बताते हैं इसके कुछ गारागरी दोस्तों आप देख सकते हैं ये डिजाइन खास इसी के लिए विलॉग बनाया जा रहा है इस मकबर है इसमें डिजाइन चित्रकला बहुत है आप देखे इस पत्थर को तरासने के बाद ये कितना बेतरीन डिजाइन बनाया होई और ये जो हैं वो सेयद सैफ अली खान का मगबर है उनकी कबर है और ये एक बच्चे की बताते हैं उनका बच्चा है किसे और का मगर ये बच्चे और उनकी जो वालिदा की कबर है वो जो मेरे पीछे कबर देख रहे हैं आप उनकी वालिदा की कबर है और हां एक खास बहुत अचछ डिजाइन है तो दोस्तो यlles मगबरे की खास बात है और यह जो पिलर है इस पिलर के अ अंदर जो घारा को बारा दर्वाज थाइन तीन ज़ान तीन तीन अदर चारो तरफ तीन तीन करके यह बारा दर्वाजव थो यह इसकी खूबी है तो दोस्तो मैंने इस चोटे से विलॉग में आपको ये सारे मगबरे का इतिहास बताया है पूरा मगबरा भी बता दिया इसकी कहले गिराफिया आपको इसके डेजाइन और इसके जो बारा दर्वाजी वो सब कुछ दिखाया तो दोस्तो अगर ये मेरी वीडियो आपको अच हेटीव